माफिया डॉन अतीक एहमद बा उसके भाई अश्रप की प्रियाग राज में शनी बार रात लगवग नो बजे गोली मार कर हत्या कर दी गई गटना के समय पुलिस अतीक बाश्रप का मेडिकल कराने कॉलिन अस्पताल ले गई थी गटना के बाद पूरे प्रदेश में अलर्ट जारी कर दिया गया है अतीक बाश्रप की गोली मार कर हत्या करने के बाद तीन आरोपियों ने खुद को पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया तो नमशकार मैं इरिशाद अली और आप देख रहे हैं यूपी छेटन नियूद गटना के समय पुलिस अतीक बाश्रप को मेडिकल कराने कॉल बिन अस्पतान ले गई थी इस गटना के बाद पूरे प्रदेश में अलर्ट जारी कर दिया है आपको बताते जले कि पुलिस उरक्षा में अतीक बाश्रप पर तावल तोर गोलिया बरसना शुरू हो गई इस हमले में दोनों की मौके पर ही मौत हो गई फाइरिंग होने से मौके पर भगड़ मच गई बाद में हमलावरों ने खुद को सरिंडर कर दिया गटना की सूचना से सीम से लेकर आलाप सरों तक हरकम मचा हुआ है यह इंसिडेंट हुआ है इसमें उनने फाइर किया है इसमें तीन लोगों को भी पकड़ा गया है और इसमें इनकी उतीत और श्रफ की देथ हुई है क्या हो रहा है इसमें अलावा एक पतरकार है जो एनाई के हैं मैं उनके नाम अभी नहीं डाइबस कर रहा हूँ लखनों के पसरकार है एनाई के इनके चोट आई है और अभी मेरी उनसे बात हुई है तो उस इंसिडेंट में नहीं खड़े थे तो इसम खागे दोड़े हैं उनको गिरने से चोट आई है और एक कॉंस्टिबल है मान से हुआरा हुआ है जिसको अभी प्रात्मिक रूम से फुने इंजरी है उसके आउन से क्रॉस की है बागी और डिटेल्ड इंक्वाईरी डिटेल जनकारी ना पूदूँगा मैं गुनार रिपीट कर रहा हूँ हूँ मैंडेटरी लीगल रिक्वाईर्मेंट के सहर मेडिकल के लिए याए हुए थे मीडिया के समस्ट कर्मी इन लोगों के साथ में थे और इसमें जो प्रात्मिक अभी तक जानकारी में तीन लोग मीडिया पर भीवागे आए और उन्होंने बाइट लेने का प्रयास किया प्रयाग राज में माफिया अतीक अहमद बा उसके भाई अश्रप की हत्या के बाद सुरक्षायक के लिहाज से पूरे प्रदेश में धारा 144 लागू की गई है और समस्त जिलों में सतरक्ता बरत्ते गस्त करने मिश्रत आबादी वाले छेत्रों में पुलिस बल तैनात करने के निर्देश दिये गए है तो बहीं जनपत फरुकाबाद में जिलादिकारी संजे कुमार सिंग, पुलिस अधिक्चक अशो कुमार मीना, नगर मस्टिड वीपाली भारगाव बासियो सिटी प्रदीप कुमार भारी पुलिस बल के साथ शहर में गश्त करते नजर आए दस्त के दोरान समस्ताला दिकारियों ने शहर के थाना मुदरवाजा में पांच मिनट का विरामकर जल गरहन किया और पुलिस अधिक्चक अशो कुमार मीना ने यूपी छेत्तन न्यूस को बताया कि किसी भी तरीके से कोई भी भड़काव टिक्नी आधार्मिक भावनाओं को के साथ शोहर को विगारने वाने वाने पिक्नी ना करी सोचल मेडिया की अगर कोई इसी बात करता है तो उसे उखला पतो जब तो कारवाई की जाएगी हमारा फिलिस फोर्स और प्रसाशिन के दिकारी है साथ साथ लगातार सभी जगे ब्रमेंची लें और सभी चीजों पर नजर रखी जारी और पूरे जन्पर में फूल लूप से शांती वेस्तपाएं